Bigg Boss thirteen से अपने करियर की शुरुआत करने वाली Shehnaaz Gill हाल फिलहाल चर्चाओं में बनी हुई है। Shehnaaz Gill ने एक प्रोग्राम में शिरकत की, जिस प्रोग्राम का नाम था गर्ल चाइल्ड एम्पावरमेंट, जिसे ऑर्गेनाइज किया था ब्रह्म कुमारीज ने। और ब्रह्म कुमारीज के गुड़गांव वाले रिहेबिलिटेट सेंटर में Shehnaaz Gill पहुंची थी, जहां एक तरफ Shehnaaz Gill का भव्य स्वागत किया गया, उन्हें काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट दी गई और साथ ही साथ Shehnaaz Gill को ब्रह्म कुमारीज ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त कर दिया है। जी हाँ, Shehnaaz Gill अब ब्रह्म कुमारीज की ब्रांड एम्बेसडर हो गई हैं और एक बेहतरीन प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए Shehnaaz Gill को इनविटेशन ब्रह्म कुमारीज से आया था। वहीं आपको बता दें, इस प्रोग्राम में Shehnaaz Gill के चर्चे लगातार होते रहे। Shehnaaz Gill को लेकर वहां भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट लोगों में देखने को मिली। जहां एक तरफ Shehnaaz Gill के फैंस थे, वहीं ब्रह्म कुमारीज में आई हुई महिलाएं भी Shehnaaz Gill को लेकर काफ़ी ज़्यादा उत्साहित नजर आई। इसी बीच कई महिलाओं ने शहनाज को जबरन रोकने की कोशिश की, शहनाज का हाथ पकड़ा, उन्हें खींचने की कोशिश की, कोई उन्हें छूने की कोशिश करने लगा। जी हाँ, Shehnaaz Gill की ये वीडियो वायरल हो रही है, जिसमें देखा जाता है कि Shehnaaz Gill को लोग टच करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि उनका इंटेंशन गलत नहीं है, लेकिन as a celebrity Shehnaaz Gill को इन दिक्कतों का सामना करना पड़ा। हालांकि जो भीड़ नजर आ रही थी, उस भीड़ में ज़्यादातर महिलाएं थीं, लेकिन महिलाएं भी शहनाज का हाथ खींचने की कोशिश कर रही थीं, उन्हें टच करने की कोशिश कर रही थीं। बल्कि कहना गलत ना होगा कि शहनाज जैसी एक जानी मानी सेलिब्रिटी के लिए ब्रह्म कुमारी के सेंटर में पुख्ता इंतजामात नहीं किए गए थे। वहीं ब्रह्म कुमारी के सेंटर में ना सिर्फ Shehnaaz Gill नजर आई, उनके भाई शहबाज बदेशा भी नजर आए, Shehnaaz Gill की मदर भी नजर आई और साथ ही साथ Shehnaaz Gill के कज़न भी नजर आए। इस पूरे प्रोग्राम में Shehnaaz Gill को गेस्ट ऑफ ऑनर दिया गया। शहनाज के लिए काफ़ी ज़्यादा लोगों ने अप्रिसिएशन में स्टैंडिंग ओवेशन दिया और आपको बता दें, Shehnaaz Gill काफ़ी ज़्यादा बेहतर पॉजिटिविटी की बातें करती हुई नजर आई। इसी बीच ध्यान देने वाली बात यह रही कि Shehnaaz Gill के इस प्रोग्राम में सिद्धार्थ शुक्ला की माताजी नदारद रही। जी हाँ, रीटा माँ जिन्हें कहा जाता है, वो दरअसल इस प्रोग्राम में नज़र नहीं आई। एक तरफ Shehnaaz Gill को इस पूरे प्रोग्राम में लाने वाली वही है, ऐसा माना जाता है कि सिद्धार्थ शुक्ला की फैमिली से इन्फ्लुएंस लेकर Shehnaaz Gill ब्रह्म कुमार इसको ज्वाइन कर चुकी हैं। लेकिन सवाल यह है कि आखिर सिद्धार्थ शुक्ला की माताजी इस प्रोग्राम में क्यों नहीं आई। Shehnaaz Gill से पहले सिद्धार्थ शुक्ला अपनी मां रीटा मां के साथ इस सेंटर में आया करते थे और अलग अलग जगह जहां ब्रह्म कुमारी इसके सेंटर है वहां नजर आते थे। और अगर बात की जाए Shehnaaz Gill की, तो Shehnaaz Gill सिद्धार्थ शुक्ला की फैमिली से मिलने के बाद ही ब्रह्म कुमारी के इन्फ्लुएंस में आई थी। लेकिन सवाल यह है कि आखिर रीटा माँ इस सम्मेलन में शामिल क्यों नहीं हुई। जहां एक तरफ Shehnaaz Gill की तमाम फैमिली और उनके तमाम फैंस वहां मौजूद थे, पूरा ब्रह्म कुमारी परिवार मौजूद था, लेकिन रीटा माँ का कहीं पता नहीं था। हाल फिलहाल वीडियो वो भी वायरल हो रही है जिसमें Shehnaaz Gill को लोग टच करने की कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं। इस तरह के ताज़ा अपडेट जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटेस्ट अपडेट।